Go dummy, go beast on 'em. I go beast. Go deep, I O D on 'em. I O D. Apply pressure, put heat on 'em. Put that
रघुकुल रीत सदा चली आई और maruti suzuki ने एक और इलेक्ट्रिक कॉन्सेप्ट कार हमें दिखाई at the Auto Expo. But I wish जैसा पुराने प्रीवियस कॉन्सेप्ट्स के साथ में हुआ है, फ्यूचुरो आपको याद होगा उसका फाइनल वर्जन बना एस्प्रेसो। I wish इस गाड़ी के साथ में ऐसा बिल्कुल ना हो एंड it looks better जब ये फाइनल प्रोडक्शन वर्जन में आती है। अब इसके बारे में क्या कुछ है, क्या कुछ बताया गया है हमें और क्या हमारी उम्मीद है, उसके बारे में बात करेंगे आज के इस वीडियो में। नमस्कार खमागणी दिव्य सज्जनों, my name is Vikas Yogi, you are watching icn studio and this is a future electric S U V from the house of Maruti Suzuki. Alright, so the first things first, the platform, the architecture. अब ये जो आर्किटेक्चर है, it's a born electric architecture जो कि maruti suzuki के इतिहास में पहली बार होगा। It will not be your I C E engine जिसके ऊपर बैटरी बिछा के उसको इलेक्ट्रिक कन्वर्ट किया जाता है, जो कि हाइब्रिड सॉर्ट ऑफ एक कॉम्पोजिशन आप बोल सकते हो कि हाँ, आपने पेट्रोल डीजल को हटा दिया, उसकी जगह इलेक्ट्रिक बैटरीज को लगा दिया और मोटर्स लगा दी, तो वो चीज़ नहीं है, ये बॉर्न इलेक्ट्रिक है। That means शुरुआत से कॉन्सेप्ट डिजाइन स्टेज से इसे डिजाइन किया गया है as an E V. That means space management जो है they can do really well. वैसे मुझे नहीं पता देखने में आपको कितनी बड़ी लग रही है to be honest, but this is four point three meters, that's what the company says, और ऑलमोस्ट अठारह सौ एम एम की विड्थ भी इस गाड़ी को मिली है। बट बॉर्न इलेक्ट्रिक का मतलब है कि आपका जो प्लेटफॉर्म है उस पर कोई भी पेट्रोल या डीजल गाड़ी नहीं बनेगी, उस पर इलेक्ट्रिक कार ही बनेगी। बैटरीज को जनरली यहां पर बिछाया जाता है। Since it's just a design study, I don't think so इसके अंदर कोई भी बैटरीज अभी हैं। It's it's just like a design study. और यूजुअली हम इतने बड़े टायर्स भी प्रोडक्शन वर्जन में देखते नहीं हैं। This is this is a Goodyear and I think twenty inch के टायर्स हैं ये। और जो फाइनल प्रोडक्शन वर्जन होता है हमने यूजुअली देखा है वो सत्रह इंच या अठारह इंच पे रुक जाता है, तो वैसा ही कुछ होना चाहिए। And slightly better suspension travel as well. यहाँ पर सस्पेंशन के नाम पर एक्चुअली कुछ लगाया नहीं गया है uh, क्योंकि again it's just a design study. Also ये जो आप देख रहे हो it's it's like an it's like an alloy but cover नहीं है, आप इसको बाहर नहीं निकाल सकते हो। फिर क्रोम का इस्तेमाल सटली आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि क्रोम का इस्तेमाल यहाँ पे हुआ है, जो कि इस ग्रे कलर के साथ में ऑलमोस्ट सिमिलर ही लग रहा है। यहाँ पे ब्लैक क्लैडिंग भी देने की कोशिश की है वो रगेडनेस या एसयूवीनेस की वजह से। उसके अलावा O R V Ms of course typical concept style के अंदर आपको दिए गए हैं। यहाँ पे कैमरा सॉर्ट ऑफ चीज दिखाने की कोशिश की है, बट फाइनल प्रोडक्शन वर्जन में ऑफकोर्स आपको एक प्रॉपर O R V M मिलेगा। Another thing, when you look at it, तो ये बहुत ज्यादा बॉक्सी या प्रॉपर एसयूवी शेप नहीं आता। It's more like a crossover wherein slopey sort of आपको रूफ uh, मिलती है। रूफ लाइन जो है it's dropping down like a coupe, but it's not a proper coupe as well.
थोड़ी सी अपराइट बट थोड़ी सी crossoverish. It's more like a crossover than the than your you see the boxy S U Vs और लाइक प्रॉपर एसयूवीज। और प्रॉपर एसयूवी अगर आप इंतजार कर रहे हो तो maruti suzuki बहुत जल्दी जिमनी अनवील करने वाली है ऑटो एक्सपो में। उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। उसके बारे में हर एक इन्फॉर्मेशन, फाइव डोर वाले की इन्फॉर्मेशन आपके लिए हम कल लेकर आएंगे, तो उसका इंतजार कीजिए। अब ये डोर्स वगैरह जो हैं ये सिर्फ अगेन डिजाइन स्टडी है। I don't think so कि फ्लश टाइप के डोर हैंडल्स आपको यहाँ पे दिए जाएंगे। आ, मुझे लगता है कि रेगुलर जो आपके हैंडल्स होते हैं डोर हैंडल्स वैसे ही आपको मिलने वाले हैं। Now this is my favourite angle of the S U V. Actually rear three quarter से बहुत अच्छी लगती है, रियर ओवरऑल बहुत अच्छा लगता है। ये स्पॉइलर सॉर्ट ऑफ अब यहाँ पे भी दिया गया है, यहाँ पे भी आप देख रहे हो, और वो प्रॉपर ड्रॉप जो हमने कूपे एसयूवीज में देखा है वैसा ड्रॉप आपको यहाँ पे नजर आता है। एलईडी डीआरएल्स पूरा रन कर रही है। I wish final model के अंदर ऐसा कुछ आए। E V x का बैज यहाँ पे है, फाइनल नेम क्या होगा we don't know about it yet. फिर कुछ इंटरेस्टिंग टचेस देने की कोशिश की है। यहाँ पर रेड लाइट्स हैं जो लगाई गई है, जो कि ऑफकोर्स फाइनल मॉडल में नहीं आएगा, तो बम्पर भी आपका कंप्लीटली चेंज हो जाएगा। बाकी इसके अंदर कोई कैमराज वैमराज वो सब भी नहीं लगाया, जो कि ऑफकोर्स इस वाली गाड़ी में आएगा। अब क्या चीज़ों के बारे में इंफॉर्मेशन हमारे पास में है उसके बारे में बात करते हैं। इसके अंदर कंपनी का कहना है कि सिक्सटी किलोवाट आवर का बैटरी पैक आने वाला है। एक और चीज, कंपनी ने बहुत मैसिव इन्वेस्टमेंट किया है so that they can manufacture cells in India. If that happens तो maruti suzuki पहले मैन्युफैक्चरर बन जाएंगे जो कि भारत में सेल मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, बैटरी सेल मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, क्योंकि अभी तक सेल्स हम कोरिया या चाइना से सोर्स करते हैं, उसके बाद हम बैटरी पैक बनाते हैं। यहाँ पे रॉ मटेरियल लाकर सेल्स भी इंडिया में बनाने का जो दावा है वो maruti suzuki का है। Millions of dollars have been invested into it and I wish, I think Toyota और सुजुकी साथ में मिलकर ये चीज़ करेगी because it's a heavy investment, और दोनों के दोनों कई कॉमन प्लेटफॉर्म से भी काम कर रही है। I will not be shocked अगर ऑलमोस्ट सिमिलर प्लेटफॉर्म पे टोयोटा भी कोई एक गाड़ी लेकर आए। टोयोटा का एक वीडियो हमने बनाया, जाकर देखिए, वो भी एक गाड़ी है जो कि फाइनल प्रोडक्शन वर्जन में आ सकती है। ऑलराइट, तो फ्रंट की हमने शायद बात नहीं की, मैं मिस कर गया, बट एलईडीज आपको दी गई हैं, स्ट्रिप्स हैं। फाइनल वर्जन में हम most likely L E D projector headlamps देखेंगे, और ये जो क्लोज्ड सॉर्ट ऑफ आपको ग्रिल मिल रही है, अपर ग्रिल और लोअर ग्रिल, वो रिटेन भी किया जा सकता है। अगर आप ईवीज के बारे में थोड़ा बहुत भी जानते हो तो वहां पर हीट डिसिपेशन आपको उतना ज़्यादा नीचे चाहिए, बट उतना ज़्यादा नहीं चाहिए, तो उस केस में अपर ग्रिल यूजुअली क्लोज होती है। अगर ऐसा भी रहता है then still it will look nice. ये ग्लो करता हुआ सुजुकी का logo, again it will go. Bumper जो है उसमें भी चेंजेस आएंगे क्योंकि ये थोड़ा अनरियलिस्टिक है। यहाँ पे एक एलईडी सॉर्ट ऑफ स्ट्रिप दी गई है। अब एक चीज जो और बताई है maruti suzuki ने, वो रेंज बताई है, फाइव फिफ्टी किलोमीटर्स की range. Now realistically sixty kilowatt hour battery pack से चाहे कितना भी एफिशिएंट आपकी बैटरी हो या सेल्स हो, आप सिक्सटी किलोवाट आवर से साढ़े पाँच सौ किलोमीटर की रेंज नहीं ले सकते। तो आप सीधे सीधे तौर पर तीस पैंतीस परसेंट उसका कम कर दीजिए, वो एक रेंज होगी जो आप रियलिस्टिकली एक्सपेक्ट कर सकते हो। सिर्फ it's five hundred, अगर आप थर्टी परसेंट कम करोगे डेढ़ सौ के आसपास हो जाएगा, that means सवा तीन सौ के आसपास आपको इसकी रियलिस्टिक रेंज मिलनी चाहिए। अगर वो भी हो जाता है and if they price it really well then it can do wonders. I wish इसके साथ में ऑल व्हील ड्राइव भी आ जाए, बट अगेन Maruti being Maruti, they will try to position it in a way कि ये ज़्यादा एक्सपेंसिव अफेयर ना हो ज़्यादातर लोगों के लिए। तो I think वही फ्रंट व्हील ड्राइव सेटअप आएगा, मतलब फ्रंट में मोटर लगेगी, मोटर में क्या पावर है, कितना टॉर्क है वो नहीं पता है अभी तक। In fact I don't think इन्होंने अभी तक उस लेवल पे काम करना शुरू भी किया है, नहीं किया है। बट दो हज़ार पच्चीस is when this is going to be into production version and I wish they retain at least seventy percent of it. अगर ऐसा होता है then it will be a great looking S U V और कई रियलिस्टिक चेंजेस के साथ में एक्चुअली वो अचीव भी किया जा सकता है। मैंने इंटीरियर आपको इसलिए नहीं दिखाया क्योंकि इंटीरियर बनाया नहीं है, वहां पर बेसिकली सिर्फ स्टीयरिंग लगाई गई है, वो भी आधी दिख रही है। There is nothing at all. In fact batteries भी नहीं है इसके अंदर, like I said. So yeah this is what it is. I hope आपको वीडियो पसंद आया। वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करना और शेयर करना ना भूलिए। अगर कोई सवाल है या maruti suzuki कोई और कार आप देखना चाहते हैं, do let us know in the comment section. I will see you in the next video.